हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार हमारे Agritechnology के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज के video में हमारा टॉपिक रहेगा टाइप्स ऑफ cropping. Cropping के जितने भी टाइप्स हैं वो हम इस video में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने video. पहला टाइप है मोनोक्रॉपिंग। मोनोक्रॉपिंग में क्या होता है, सेम लैंड में सेम ईयर में सिर्फ आप एक ही क्रॉप को रिपीट करते रहते हैं, उस क्रॉपिंग को कहते हैं मोनोक्रॉपिंग। नेक्स्ट आता है Multiple cropping. Multiple cropping में क्या होता है, एक ईयर में आप सेम लैंड पे मोर देन वन क्रॉप की कल्टीवेशन करते हैं, उसको Multiple cropping कहा जाता है। इसके बाद है Intercropping. Intercropping में दो या दो से ज़्यादा आप क्रॉप साइमल्टेनियसली ग्रो करते हैं सेम एरिया में अल्टरनेट रो के हिसाब से, उसको कहते हैं Intercropping. अगला है Mixed cropping. Mixed cropping में क्या होता है, आप दो या दो से ज़्यादा क्रॉप एक फील्ड में ग्रो करते हैं विदाउट रो अरेंजमेंट। Intercropping में आपको रो अरेंजमेंट रखना पड़ता था, Mixed cropping में आपको कोई रो अरेंजमेंट नहीं करना पड़ता, इसे कहते हैं Mixed cropping. अगला है Relay cropping. Relay cropping में क्या होता है, आप क्रॉप की सोइंग कर देते हो पिछली क्रॉप का हार्वेस्ट होने से पहले, इसको कहते हैं Relay cropping. यानी कि प्लांटिंग या sowing of the succeeding crop before the harvesting of preceding crop is called as relay cropping. अगला आता है Multistoreyed cropping. इसमें क्या होता है, आप दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स का कल्टीवेशन करते हैं जो कि डिफरेंट हाइट की हो but in the same land, इसे कहते हैं Multistoreyed cropping. अगले cropping system है Parellel cropping. Parellel cropping में जो आपकी इंटरक्रॉप ग्रो करते हो आप, यानी कि इसमें क्या होता है, आप growing of intercrop which have zero competition and different growth habit, यानी कि आप सेम लैंड पर सेम टाइम पे ऐसी क्रॉप ग्रोथ करते हैं जिसमें कि ज़ीरो competition है और दोनों की ग्रोथ हैबिट अलग-अलग हैं, उसे कहते हैं Parellel cropping. अगले cropping system की बात करें तो उस वो है Synergetic cropping. इसमें क्या होता है, इसमें होता है growing of intercrops in which the yield of the crops are higher than their pure crop, यानी कि आप इंटरक्रॉप की ग्रोइंग करते हैं जिसमें कि जो आपकी यील्ड है वो प्योर क्रॉप से, अगर आप सिंगल क्रॉप बोते हैं उससे बढ़ जाती है, इसको कहते हैं Synergetic क्रॉप। यानी कि इंटरक्रॉप की कल्टीवेशन करना जिससे कि आपकी प्योर क्रॉप है उसके हिसाब से इंटरक्रॉप की जो यील्ड है वो ज़्यादा आए, इसे कहते हैं Synergetic cropping.
तो बस दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही। एंड SUBSCRIBE कर लीजिए हमारे चैनल को अगर आपको video अच्छी लगी हो। ऐसी video लेकर मैं आता रहूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।